तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के Geography यानी कि भूगोल के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की परीक्षा Geography यानी कि भूगोल की है तो उनको इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखनी चाहिए, उनको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आज के इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन और उसके उत्तर मैंने इंक्लूड किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये सारे क्वेश्चन जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, ये परीक्षा में कई बार रिपीटेड है और इस बार भी पूरी उम्मीद है कि आपकी परीक्षा में फंसेंगे। तो इस वीडियो को आपको पूरा ज़रूर देखना है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे हम आपको पहले क्वेश्चन को ले चलते हैं जो कि बहुत ही पॉपुलर है और बहुत ही कॉमन है, हमेशा आता है कि भूकंप से आप क्या समझते हैं, भूकंप के प्रकार बताइए। तो इस क्वेश्चन के माध्यम से हम भूकंप के बारे में जानेंगे कि भूकंप कैसे हो है क्या और इसे क्या होता है और इसके टाइप जानेंगे बस। तो सिंपल शब्दों में लिखेंगे भूकंप। भू का मतलब सिंपल, मतलब कि अभी यहाँ पर परिभाषा है, बहुत सारे अलग-अलग विद्वानों ने, बहुत सारे अलग-अलग जो लेखक हैं, जो विद्वान हैं, ठीक है, उन्होंने भूकंप की परिभाषा अलग-अलग प्रस्तुत की है, ठीक है। लेकिन मैं अपनी और एकदम सिंपल भाषा में आपको भूकंप की परिभाषा दे दूं, उसके बाद जो, अ, प्रमुख विद्वानों ने दी है उसके बारे में जानेंगे। तो भूकंप, भू का मतलब आप लोग जानते हैं, भू का मतलब होता है पृथ्वी या फिर जमीन, ठीक है, भू, भूमि, ठीक है। और कंप का मतलब होता है कंपन, मतलब कि हिलना, ठीक है। मतलब कि ज-, जब ऐसी सिचुएशन आए कि जमीन, जमीन यानी कि भूमि कंपन करने लगे, मतलब कि हिलने लगे, ठीक है, तब उसको हम लोग भूकंप कहेंगे। सिंपल भाषा में कहें तो भूकंप मतलब कि ज़मीन जब हिलने लगती है, ज़मीन जब कंपन करती है, करने लगती है, तो उस प्रक्रिया को हम भूकंप कहते हैं। और ये जो है प्राकृतिक आपदा है जो कि बिना बताए मतलब कि अचानक से आ जाती है, ठीक है। और इससे बहुत सारे हानि भी हैं और ये जो है वो ज़्यादातर आप लोगों को देखने को मिलेंगे समुद्री इलाकों में। खास करके आपको जानकारी होगी कि जापान देश में भूकंप बहुत आता है, ठीक है। तो सिंपल भाषा में ऐसे लिख देंगे, ठीक है, कि भूकंप, भूकंप मतलब कि जब ज़मीन पृथ्वी अचानक से हिलने लगती है तो उस प्रक्रिया को हम भूकंप कहेंगे। ये एक प्राकृतिक आपदा है जो कि अचानक से जब भूकंप यानी कि ज़मीन कँपने लगती है तो उस प्रक्रिया को हम भूकंप कहेंगे, ठीक है। तो प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है, अ, सेलिसबरी के अनुसार, देखिए जो हमने परिभाषा बता दी इसको भी लिख देंगे तो आपको पूरे अच्छे नंबर मिलेंगे। तो सिलेबसरी, ठीक है, सिलेसबरी एक प्रमुख विद्वान है, उन्होंने कहा कि प्राकृतिक कारणों से जब पृथ्वी की सतह कंपने लगती है उस प्रक्रिया को हम भूकंप कहेंगे। मतलब बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिन वजह से पृथ्वी की सतह जो कांपने लगती है, मतलब कि हिलने लगती है, ठीक है, तो उस प्रक्रिया को हम भूकंप कहेंगे। ये कहा है सेलिसबरी ने।
दूसरे विद्वान है जिनका नाम है स्ट्रेलर। स्ट्रेलर ने कहा है कि मानव के लिए धरातल के धक्के खाना या कंपन द्वारा हिलना ही भूकंप है, इन्होंने ये बात कही है। वहीं पर अगले विद्वान हैं जिनका नाम है जे बी मेसलवेन, इन्होंने कहा कि भूकंप भूपटल का कंपन अथवा लहर है जो धरातल के नीचे अथवा ऊपर चट्टानों के लचीलेपन पर लचीलेपन या गुरुत्वाकर्षण की समस्थिति में क्षणिक अवस्था होने पर उत्पन्न होती है, ठीक है। और अगली परिभाषा जो है वो आर एस पवार, जो कि एक प्रमुख विद्वान है, इन्होंने कहा कि भूकंप पृथ्वी के आंतरिक भाग से भूकंप पृथ्वी के आंतरिक भाग से संबंधित वे धरातलीय कंपन है जो प्रकृति द्वारा उत्पन्न होते हैं। तो ये अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग परिभाषा लिखी है, ठीक है। तो आपको जो बेटर लगे वो तैयार कर लीजिएगा। बाकी मैंने भी आप लोगों की समझ परिभाषा जो प्रस्तुत की वो बहुत ही अच्छी है, इसी तरह लिख देंगे तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। बाकी इन परिभाषाओं में जो एकदम साधारण और एकदम सिंपल परिभाषा है वो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि स्लेस बरी के अनुसार तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि ये सिंपल है कि जब प्राकृतिक कारणों से जब पृथ्वी की सतह कँपने लगती है तो उसको भूकंप कहेंगे, बस। ओके, अब आ जाएंगे भूकंप के प्रकार की ओर। तो इसका उत्तर यहाँ पर लिखेंगे कि प्राकृतिक कारणों से आने वाले भूकंप, मतलब कि भूकंप को हम, मतलब कि ज़मीन के कँपने को या भूमि के कँपने को ही भूकंप कहते हैं। ये भी कई प्रकार से उत्पन्न हो सकते हैं, मतलब भूकंप भी कई तरीके से आते हैं। इसके अतिरिक्त मानव सभ्यता के विकास के साथ साथ मानव के हाथ में विनाशकारी विस्फोटक सामग्री का उपयोग बढ़ने से उसके प्रभाव से धक्के आ सकते हैं। अतः भूकंप दो वर्गों में रखा जा सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन गारंटी वाला है, इसलिए इस पर हम ज़्यादा टाइम देंगे क्योंकि ये पक्का फंसेगा फंसेगा, ठीक है। तो ये दो वर्गों में डिवाइड है। पहला जो है वो मानवीय क्रियाओं से उत्पन्न भूकंप, मतलब कि मानव कुछ ऐसे परमाणु बम बनाता है, फिर कुछ ऐसे विस्फोटक विनाशकारी चीज़ें बनाता है जिस वजह से भूकंप उत्पन्न हो सकते हैं, ठीक है, ठीक है। और कुछ दूसरा जो मैं आपको वो भी बता दे रहा हूँ, ध्यान सुन लीजिए। दूसरा जो है वो प्राकृतिक कारण है, ठीक है। प्राकृतिक का मतलब ये होता है कि वो बिना बताए कभी भर, मतलब कि कभी भी किसी भी समय अचानक से जब आता है तो उसको हम प्राकृतिक आपदा या फिर प्राकृतिक भूकंप कहेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बिना बताए घटित होने वाली घटना है, ठीक है, तो प्राकृतिक हो जाएगा। तो दो हैं मानवीय में ध्यान रखेंगे, जो मानव के द्वारा विस्फोटक सामग्री विनाशकारी जो सामान बनाए जाते हैं, जैसे आपने देखा होगा गोला बनाए जाते हैं, ठीक है, और बहुत सारे ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं जो विस्फोटक होती हैं, ठीक है, परमाणु बम बनाए जाते हैं, ठीक है, तो वो सब उसके भी गलती की वजह से धरती कँप उठती है और बहुत ज़्यादा विस्फोट हो सकता है। तो वो एक वो है और एक दूसरी प्राकृतिक है, ठीक है। तो हम पहले जानेंगे मानवीय क्रिया से उत्पन्न भूकंप के बारे में। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि इन्हें बनावटी या कृत्रिम भूकंप भी कहते हैं। ऐसे भूकंप स्थानीय प्रभाव वाले हल्के धक्कों का भांति हैं।
या फिर भांति होते हैं। भवनों यानी कि मकानों के समीप स्थित रेल की पटरी पर गुजर रहे एक्सप्रेस सवारी या मालगाड़ी से भी मकानों के टेबलों पर रखा सामान अपना स्थान छोड़ने लगता है। कुआँ या खान खोदते समय भारी विस्फोट करने पर निकटवर्ती भाग कुछ क्षणों के लिए हल्का कंपन महसूस कर सकते हैं। इस प्रकार के भूकंप बहुत हल्के होते हैं, इनसे जान माल की हानि भी नहीं होती है। आणविक परीक्षण में भी ऐसा होता है, मतलब कुछ एक्सपेरिमेंट किया जा रहा तब भी ये हो सकता है, कब सकती रहती है, ठीक है। तो उस प्रोसेस को मानवीय क्रिया से उत्पन्न होने भूकंप कहेंगे। और जो प्राकृतिक आपदाएँ होती हैं या फिर प्राकृतिक जो कारणों से जब आता है कोई चीज़ होती है, फिर प्राकृतिक कारणों से उत्पन्न जो होता है उस टाइप के भूकंप जो हैं ये विविध प्रकार की प्राकृतिक घटनाओं में भूतल पर यानी कि ज़मीन पर कंपन होने लगता है। इस आधार पर भूकंप निम्नलिखित चार प्रकार के होते हैं, तो ध्यान देंगे, ठीक है। हालांकि कितने चार प्रकार के होते हैं ये इतना लिख देंगे, बाकी इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में आप नहीं, कोई ज़रूरी नहीं कि जाएं, लेकिन अगर आता तो आपको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करा देंगे, ठीक है। मेन आपको परिभाषा हो गई और जो ये दो भागों में डिवाइड किए गए हैं उनके बारे में परिचय हो गया। अगला क्वेश्चन कि ज्वार भाटा किसे कहते हैं। ज्वार भाटा एक बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। भूकंप पे हमने समय इसलिए ज़्यादा लिया क्योंकि वो गारंटी वाला प्रश्न है, फंसेगा फंसेगा। अगर मैं आपको बताऊँ गारंटी मतलब गारंटी हंड्रेड परसेंट फंसेगा। ज्वार भाटा महासागरीय जल में अनेक प्रकार से गतियाँ होती हैं, जिसमें जिनमें ज्वार भाटा का अपना अलग महत्व है, क्योंकि इसके द्वारा सागर का समस्त जल प्रभावित होता है। सामान्य तौर पर माना जाता है कि सूर्य तथा चंद्रमा के आकर्षण बल के कारण महासागरीय जल के ऊपर उठकर आगे बढ़ने को ज्वार तथा नीचे गिरकर पीछे हटने को भाटा कहते हैं। मतलब आपने देखा होगा कि जब समुद्र में या फिर बड़े बड़े नदियों में, ठीक है, क्या होता है कि जब आपने देखा जिसको बोलते हैं हिंदी में कि लहर आ गई, ठीक है, तो वही होता है। एक बार क्या होता है, जब आती कोई चीज़ आती है तो पानी ऊपर जाएगा फिर वो नीचे आ जाएगा, मतलब कि ऐसे होगा ऐसे होगा, ऊपर जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा, ठीक है, तो उसको ज्वार भाटा कहा जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, एकदम सिंपल परिभाषा है, ऐसे लिख देंगे पूरे नंबर मिल जाएंगे। अगला कि महासागरीय निक्षेप किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर लिखेंगे कि अवसादी पदार्थों के जमाव को निक्षेप कहा जाता है। तो अवसादी जो पदार्थ होते हैं जब वो जम जाते हैं तो उस प्रोसेस, प्रोसेस को हम लोग महासागरीय निक्षेप कहते हैं, ठीक है। परंतु जब पदार्थों का जमाव महासागर की तली में हो तो उन्हें महासागरीय निक्षेप कहा जाता है। महासागरीय निक्षेप असंगठित अवसादी पदार्थों के बने होते हैं। यह पदार्थ महासागर में कई स्रोतों द्वारा प्राप्त होता है, मतलब कि कई तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। अतः प्राप्त स्रोतों, प्राप्त स्थल, स्वभाव, परिवहन तथा वितरण के दृष्टिकोण को ध्यान में रखकर महासागरीय निक्षेपों का वर्गीकरण किया जा सकता है। तो बेसिक परिचय लिखेंगे, हालांकि क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। महासागरीय संसाधन किसे कहते हैं, भी क्वेश्चन हमेशा नहीं आता है, लेकिन परिचय सुन लीजिए। महासागरों के सतह से तली तथा विद्यमान जैविक तथा अजैविक तत्वों को, जिनका उपयोग मानव अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, अपनी जरूरत की पूर्ति के लिए या करता है या फिर करेगा, सागरीय संसाधन कहा जाता है उनको। सागरीय संसाधन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि उनका पुनर्निर्माण संभव है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। हालांकि क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, लेकिन जो अगला प्रश्न है ये प्रवाल भित्ति क्वेश्चन कई बार आया तो इसके बारे में जरूर जानेंगे। प्रवाल महासागरों में मिलने वाले चूने के ऐसे चट्टानें होती हैं, ध्यान सुनेंगे, चूने की ऐसे चट्टानें होती हैं जो मूंगे या कोरल पॉलिप्स नामक सागरीय जीवों के कंकाल से निर्मित होती है। महासागरों में समूह में एक ही स्थान पर अपसंख्य गूंगे सॉरी अपसंख्य मूंगे निवास करते हैं। प्रवाल एक जीव होता है, ध्यान सुनेंगे, प्रवाल भित्ति जो है, प्रवाल एक जीव होता है जो अपने चारों ओर एक चूने का खोल बना लेता है। तो अपने चारों ओर चूना होता है उसका खोल बना लेता है और वह अपना भोजन सागरीय जल से प्राप्त करता है, मतलब जल जो रहता है सागर का उसे ही से प्राप्त करता है क्योंकि उसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े रहते हैं, ठीक है। परंतु जब एक प्रवाल मर जाता है तो उसके खोल के ऊपर दूसरा प्रवाल अपना खोल बनाने लगता है और धीरे धीरे एक करके एक एक करके अनेक प्रवाल बढ़ते जाते हैं। तो इस प्रक्रिया के लंबे समय में एक विस्तृत भित्ति बन जाती है, तो उसे प्रवाल भित्ति कहेंगे। मतलब कि जब प्रवाल अपना जब मतलब कि जब उसका अपना जो भोजन है वो जल से ही प्राप्त करता है, प्राप्त कर, करता है धीरे धीरे वो क्या होता है कि एक टाइम आता है कि वो मर जाता है, ठीक है। उसके बाद दूसरा प्रवाल का टाइम शुरू हुआ, जब उसकी समय आई तो वो भी ख़त्म हो गया। तो इसी तरह जो बहुत सारे जब प्रवाल एक ही स्थान पर जब मर जाते हैं तो उससे एक लेयर बनती है जिसको हम लोग भित्ति कहते हैं। तो इस पूरे के पूरे प्रोसेस को प्रवाल भित्ति कहा जाएगा। तो इस प्रकार लिखेंगे प्रवाल भित्ति का परिचय। एटॉल किसे कहते हैं, तो ये क्वेश्चन आएगा नहीं तो इसलिए इसको हम इग्नोर ही कर देते हैं, ठीक है, उम्मीद बहुत ही कम है। प्रतिचक्रवात क्या है इसके बारे में जान लेते हैं, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चक्रवात और प्रतिचक्रवात दोनों इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। प्रतिचक्रवात की प्रकृति तथा विशेषताएं चक्रवात के पूर्णतः विपरीत यानी कि उल्टा होती हैं। इसके केंद्र में उच्च वायुदाब का केंद्र होता है जबकि परिधि की ओर निम्न वायुदाब पाया जाता है। इसके कारण हवाएं केंद्र से परिधि की तरफ प्रभावित मतलब चलती हैं। भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में प्रतिचक्रवात का सर्वथा सर्वथा अभाव पाया जाता है, किंतु उपोष्णकटिबंधीय उच्च वायुदाब वाले क्षेत्रों में सर्वाधिक प्रति चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। किस चीज़ की? प्रतिचक्रवातों की। प्रतिचक्रवात में वाताग्र नहीं बनते हैं, ध्यान से सुनेंगे, प्रतिचक्रवात में वाताग्र नहीं बनते हैं तथा इनमें चक्रवातों के विपरीत मौसम साफ एवं सुहावना रहता, मतलब क्लियर कट रहता मौसम। आकार की दृष्टि से गोलाकार या वी आकार के रहते हैं, इंग्लिश के वी आकार के हो सकते हैं, ठीक है, रहते हैं और कभी-कभी वी आकार के भी हो सकते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे प्रतिचक्रवात के बारे में। असागरीय लवणता, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है।
तो इसका उत्तर लिखेंगे, इसका उत्तर लिखेंगे और प्रमुख विद्वान ने इसकी परिभाषा दी है सागरीय लवणता की, तो ध्यान सुनेंगे। सागरीय जल के भार एवं उसमें घुले हुए पदार्थ के भार के अनुपात को सागरीय लवणता कहा जाता है। सागरीय जल का जो भार होता है उसमें घुले हुए जो पदार्थ होते हैं उनके भार का जो अनुपात निकलता है, ठीक है, उस चीज़ को हम सागरीय लवणता कहते हैं। इसी संदर्भ में ओमनी एक प्रमुख विद्वान है, ओमनी महोदय ने का कहना है कि समुद्री जल में पाए जाने वाले समस्त लवणों के योग को ही लवणता कहते हैं। जो परिभाषा बैठल लगे वो तैयार कर लीजिएगा, ये वाले तो ज़्यादा इजी सरल है कि समुद्री जल में पाए जाने वाले समस्त लवणों के योग को लवणता कहते हैं और एक किलोग्राम सागरीय जल में घुलित ठोस पदार्थों की कुल मात्रा को सागरीय लवणता के रूप में व्यक्त करते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। सागरीय जल के तापमान को स्पष्ट कीजिए, हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं इसका उत्तर, इग्नोर भी कर सकते हैं, बहुत कम आता है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन था तो मैंने सोचा कि इसको आपको बताना जरूर चाहिए, ये बाद में कहने का चांस नहीं रह जाए कि सर आपने ये वाला क्वेश्चन तो बताया नहीं तैयार करने के लिए। अगला है कि तरंग किसे कहते हैं। तरंग महत्वपूर्ण प्रश्न है, सुन लीजिए। पवन के सतत यानी कि हवा के सतत प्रवाह तथा अन्य शक्तियों के कारण सागरीय जल में संचलन या गति उत्पन्न होती है। इन शक्तियों यानी कि पावर जो होते हैं इनके प्रभाव से कभी सागरीय जल आगे बढ़ता है तो कभी पीछे हटता है। आपने देखा होगा कभी जल आगे जाता है फिर पीछे हटता है, खास करके आपने बीच पे देखा होगा, जो मुंबई में बीच ऊच है तो कभी आपने देखा होगा पानी ऐसे जाएगा जैसे कि आप मान लीजिए यहाँ पर खड़े हैं और समुद्र में जब लहर आई ना तो पानी यहाँ तक आपके आ गया, ठीक है, आप यहाँ पर हैं, यहाँ पर तो यहाँ आ जाएगा, उसके बाद फिर वो पीछे लौट जाता है पानी, ठीक है, तो ये वही चीज़ है। तो इसी प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। महासागरीय धाराएं किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन हमेशा नहीं आता, कभी कभार आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसका इग्नोर भी कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको इतने ही क्वेश्चन और उसका उत्तर बताएंगे, बाकी और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। अभी एग्जाम को टाइम है इसलिए हम धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी करा रहे हैं ताकि आप लोग दस दस बारह बारह क्वेश्चन और उसका उत्तर तैयार करते करते, ताकि आपकी तैयारी भी होती रहे और आपको बोरिंग भी फील ना हो, ठीक है। तो आज की वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे। अगर आपको ये क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ चाहिए तो आप Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगी। बाकी आप हमारी वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं इसको, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको समय रहते सभी प्रकार की वीडियो और नोट्स की पीडीएफ मिलती रहे। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।